Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की वीडियो में आप लोगों से बात करने आया हूं kishu inu crypto token के बारे में। लास्ट 24 आवर के अंदर अगर आप लोग kishu inu का प्राइस देखेंगे तो लगभग 1.21% kishu inu पंप कर रहा है, लेकिन सबसे बड़ी निराशा की बात यह है कि kishu inu 6 जीरो के बदले अब आप लोगों को 7 जीरो का crypto टोकन दिखाई दे रहा है। लगभग 1,80,000 से ज्यादा वॉच लिस्ट में ऐड किया जाने वाला विद ग्लोबल रैंक 2944 का ये टोकन धीरे धीरे अपनी पोटेंशियल्स को इंक्रीज कर रहा है, कम्युनिटीज को स्ट्रांग बना रहा है और यूटिलिटीज के अच्छे से अच्छे रास्ते ढूंढने की कोशिश कर रहा है। लास्ट वीडियो जब मैंने 2 दिन पहले kishu inu पर बनाई थी तो मैंने आपको बोला था कि 7 जून को केयू कॉइन के साथ, जो कि बहुत बड़ी एक्सचेंज मानी जाती है crypto मार्केट में, केयू कॉइन के साथ kishu inu का एएमए सेशन होने वाला है। इसकी अनाउंसमेंट 6 जून को kishu inu के ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल पर की गई थी, लेकिन पता नहीं दोस्तों किसी रीजन से वो एएमए सेशन नहीं हो पाया, तो शायद हमें kishu inu का वो प्राइस उस हद तक नहीं दिख पाया जिस तक एक्सपेक्ट किया जा रहा था। लेकिन अगर आप इसको एक और पॉजिटिव टर्म में लें तो kishu inu ने 3 दिन के अंदर 6, 7 और 8, इन 3 डेट्स के अंदर अपनी कम्युनिटी को ज्यादा से ज्यादा स्ट्रांग बनाने की बहुत कोशिश की है। शायद kishu inu ये एक प्लान कर रहा है कि एनएफटी ट्रेडिंग कार्ड गेम के साथ kishu inu को बड़ी लिस्टिंग मिले। दोस्तों उसके लिए एक लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को आज ही बताता हूं। देखिए, kishu inu ने 14 आवर्स पहले अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर एक ट्वीट किया, Kishu army we are almost there, Kishu kingdom, जो एनएफटी कार्ड ट्रेड गेम का नेम रखा गया है। अब kishu inu बोल रहा है कि ये गेम बहुत जल्दी आने वाली है और जो नई अनाउंसमेंट है उसके लिए रेडी रहिए। और kishu inu ने इस पर्टिकुलर ट्वीट को वर्ल्ड की largest exchange Binance, Huobi Global, KuCoin, Gemini, top exchanges अगर आप बोले, बायबिट ऑफिशियल, क्रिप्टोकॉम, वजीरेक्स इंडिया, मतलब इंडियन एक्सचेंज में अगर आप किसी एक्सचेंज की बात करते हैं तो सबसे टॉप लेवल पर वजीरेक्स का नाम आता है। वजीरेक्स इंडिया की एक्सचेंज को भी ट्वीट किया ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल पर। बिनांस के सीईओ सीजेड अंडरस्कोर बिनांस के साथ भी ट्वीट किया गया। अब आप देखिए kishu inu को भी अपनी इस पर्टिकुलर एनएफटी कार्ड गेम से कितनी उम्मीदें हैं कि वो एक अनाउंसमेंट ऐसी करना चाहता है कि उसने ऑलरेडी बाकी सभी एक्सचेंजेस को बता दिया जिनमें उसको उम्मीद है लिस्टिंग की। अब यहां पर Huobi Global, KuCoin, Binance, Gemini, Bybit official, WazirX India, ये बहुत बड़े नाम है। सबसे बड़ी चीज इंडियन एक्सचेंज वजीरेक्स जो कि इंडियन होल्डर्स के लिए बहुत बड़ा होने वाला है। केयू कॉइन जिसके साथ ऑलरेडी एएमए सेशन होने वाला था लेकिन किसी वजह से नहीं हो पाया, तो शायद दोस्तों वो रीजन ये निकल रहा है कि kishu inu कम्युनिटी चाहती है कि सबसे पहले एनएफटी कार्ड ड्रेन को एक लेवल पर लेके जाया जाए और उसके बाद उसे लिस्टिंग मिले किसी टॉप एक्सचेंज के अंदर।
और मैंने आपको बताया था कि दुबई crypto एक्सपो के अंदर जब kishu inu ने अपना व्हाइट पेपर और kishu inu ने अपने फ्यूचर प्लान को डिस्कस किया था तो उन्होंने ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव रखा था एंडी लियन को। एंडी लियन ने भी 17 आवर्स पहले एक ट्वीट किया, किशु इज अनस्टॉपेबल, यानी कि इंटरनल न्यूज ये निकल कर आ रही है कि Kishu Inu is going to be smart, Kishu Inu is going to be the best in meme crypto currency culture. Andy Lian जो कि एक जाने माने पर्सनैलिटी हैं, ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव थे दुबई crypto एक्सपो में kishu inu के लिए, तो उनका ये ट्वीट बहुत कुछ बोल रहा है क्योंकि वो जानते हैं कि kishu inu कम्युनिटी इंटरनली क्या तैयारी कर रही है। इसके अलावा अगर आप 20 आवर्स पहले बिटकॉइन एलएफजी का ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल पर एक ट्वीट देखेंगे, Kishu Inu classic listing with marketing push, मतलब मार्केटिंग की हेल्प से बिटकॉइन एलएफजी जो कि world largest crypto data company है, वहां पर जून 9 को kishu inu को लिस्ट मिलने वाला है और मैसेज आ चुका है गेट रेडी फॉर दिस। मतलब kishu inu की ने कहीं ना कहीं एक लिस्टिंग की न्यूज तो आ गई, लेकिन एक्सपेक्टेशन थी कि केयू कॉइन के एएमए सेशन के तक, लेकिन एक्सपेक्टेशन थी कि अगर kishu inu का एएमए सेशन केयू कॉइन के साथ होता तो कहीं ना कहीं पर एक नई और धमाकेदार अनाउंसमेंट हमें मिल सकती थी। तो अगर ये नहीं हो पा रहा तो शायद इसमें भी एक पॉजिटिव बात है, kishu inu का पूरा focus NFT card trade game की फेवर में है। तो kishu inu चाहता है कि एनएफटी कार्ड ट्रेड गेम जो है एक बार फाइनली कंप्लीशन लेवल पर पहुंचे, उसके लेवल्स अप हों, प्ले टू अर्न का ऑप्शन अच्छा निकल कर आए, देन फाइनली हमें शायद kishu inu की लिस्टिंग किसी अच्छी एक्सचेंज पर होती दिख सकती है। इसके अलावा वजीरेक्स की तरफ से भी एक ट्वीट देखिए। वजीरेक्स ने एक ट्वीट किया 23 घंटे पहले कि मई के महीने में वजीरेक्स ने 11 नई मार्केट को या बोले 11 नए प्रोजेक्ट्स को वजीरेक्स में ऐड किया और ये है वो 11 नए प्रोजेक्ट्स। अब वहां पर लिखा what should we what should we list next. बहुत सारे लोगों ने kishu inu के फेवर में भी बोला, लूना के फेवर में भी बोला, बेबी डोज कॉइन के फेवर में भी बोला। इट मींस ये जो crypto करेंसी कल्चर आपको इस टाइम दिख रहा है, चाहे आप dogelon mars की बात करो, बेबी डोज कॉइन की बात करो, kishu inu की बात करो, साइतामा की बात करो, शिबनोमी की बात करो, ये जितना crypto करेंसी कल्चर के टोकन आज की डेट में आप लोगों को दिख रहे हैं, इन्हें कहीं ना कहीं पर लिस्टिंग की बहुत ज्यादा जरूरत बन जाती है। सेम अगर आप इन सबको कंपेयर करो shiba inu के साथ, तो shiba inu का इतना बड़ा होने का पहला reason time to time listing था। उस लिस्टिंग के बिहाफ पे shiba inu ने अपने इकोसिस्टम को एक बेस्ट यूटिलिटी का सिस्टम बना दिया और shiba inu निकल गया मीम क्रिप्टो करेंसी के टैग से। सेम तैयारी baby doge coin, dogelon Mars और kishu inu कम्युनिटी कर रहे हैं। अब हमने देखना यह है कि इन तीनों कम्युनिटी में से 2022 के एंड तक कौन सी कम्युनिटी एक अच्छे लेवल पर पहुंच पाती है।
अगर आप लोग प्रॉपर एफर्ट्स की बात करो तो चाहे kishu inu कम्युनिटी है, baby doge कम्युनिटी है या dogelon mars कम्युनिटी है, बहुत मैक्सिमम लेवल पर एफर्ट्स कर रहे हैं ये मीम क्रिप्टो करेंसी कल्चर के टोकन, ताकि इन्हें बेस्ट बेस्ट यूटिलिटी के साथ अच्छी लिस्टिंग मिल पाए, होल्डर्स का ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस बढ़ पाए और ये कम्युनिटीज अपने होल्डर्स, अपने इन्वेस्टर्स, ट्रेडर्स को अच्छे लेवल पर रिटर्न दें। So this is the latest update on Kishu Inu today. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.